गाइज जिम्बाब्वे और India के बीच जो फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच खेले जाने वाला है, मतलब guys ZIM vs IND के बीच जो फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा उसके बारे में गाइज मैं आपको इस वीडियो में डिटेल प्रेडिक्शन देने वाला हूँ। Guys India finally T twenty world cup 2024 को विन कर चुका है और अब विराट कोहली, रोहित शर्मा जैसे सीनियर्स प्लेयर, मतलब रविंद्र जडेजा जैसे सीनियर्स प्लेयर्स ने टी ट्वेंटी से रिटायरमेंट ले लिया है। तो अब कहीं ना कहीं ये वाली सीरीज अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगी, क्योंकि अब पूरी तरीके से नई टी ट्वेंटी की team India की बनने वाली है। अब इस युवा ब्रिगेड में कौन से प्लेयर ऐसे हैं जो काफी अच्छा करने वाले हैं, वो अपन इस वीडियो में बात करेंगे। साथ में अपन बात करेंगे आज के मैच में India की तरफ से क्या प्लेइंग 11 हो सकती है, क्योंकि India के गए दो से तीन प्लेयर ऐसे हैं जो इस वाले मैच में खेलते बट वो अभी नहीं खेलने वाले, क्योंकि India जब वेस्ट इंडीज से India में लैंड किया तो थोड़ा सा डिले हो गया, क्योंकि वहां पे तूफान वगैरह आ गया था, इस वजह से। तो दो तीन प्लेयर है जो आज का मैच नहीं खेलेंगे। साथ में जिम्बाब्वे की क्या प्लेइंग 11 इस वाले मैच में होगी वो अपन इस वीडियो में बात करेंगे। साथ में आपको बता दूं ये वाला मैच जो हो रहा है वो जिम्बाब्वे के होम ग्राउंड पे हो रहा है, जहां की हरारे में ये वाला मैच होने वाला है। तो यहाँ का पिच कैसा होने वाला है, क्या इस वाले पिच पर फास्ट बॉलर्स को मदद मिलेगी या फिर स्पिनर्स को या फिर बैट्समैन को, तो ये सारी चीजें गाइस आपको इस वीडियो में पता लगेगी। इसलिए ये वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है, ताकि जैसे आप वर्ल्ड कप में विनिंग करके आए हैं वैसे ही आप आगे भी विनिंग कर पाओ। और साथ में गाइज एक काम पक्का से कर लेना, मेरे sure expert support YouTube channel को पक्का से सब्सक्राइब कर लेना, नीचे सब्सक्राइब का बटन है जाके पक्का से दबा देना। तो सीधा गाइज मैं वीडियो की शुरुआत करता हूँ। तो Harare club sports club Harare में गाइज ये वाला मैच होगा। और आपको बता दूं गाइज आज का जो मैच है ZIM vs IND का, जो मैं आज के मैच के team prediction देने वाला हूं, उसमें गाइज देखिए तीन प्लेयर ऐसे हैं जो मुझे लग रहा है मोस्टली लोग अपनी team में लेके आएंगे। एक तो India team के कप्तान शुभमन गिल, जो कि इस टी ट्वेंटी सीरीज में कप्तान बनाए गए हैं। दूसरे प्लेयर है सिकंदर रजा, जो कि जिम्बाब्वे का मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है, काफी अच्छी बैटिंग भी करता है, बॉलिंग भी करता है। और तीसरा प्लेयर मुझे लग रहा है रवि बिश्नोई भी कहीं ना कहीं इस वाले मैच में इंपैक्ट डाल सकते हैं, क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अब गाइस सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि भाई अगर अपन इन तीन प्लेयर्स को अपनी team में अगर लेके चलते हैं तो भाई बाकी के आठ प्लेयर कौन से होने वाले हैं जो आज के मैच में इंपॉर्टेंट होंगे, और साथ में जिम्बाब्वे के वो कौन-कौन से प्लेयर हैं जो आपको आज के मैच में रखने चाहिए। क्योंकि गाइज मैं आपको बता दूं जिम्बाब्वे के तीन से चार प्लेयर ऐसे हैं जिसका सिलेक्शन परसेंटेज आप देखोगे ना तो बहुत ही ज्यादा लो है।
बट वो आज के मैच में बहुत इफेक्टिव होने वाले हैं, इसलिए उनको पक्का से आप team में रख लेना। कौन से प्लेयर है वो आप पूरा वीडियो देखोगे, हर चीज समझ में आएगी। और एक काम गाइज आपको पक्का से कर लेना है गाइज, मेरा Sure Expert Support YouTube channel को आपको पक्का से सब्सक्राइब कर लेना है। नीचे सब्सक्राइब का बटन है, जाके पक्का से दबा देना, बेल आइकन की घंटे दबा के ऑल प्रेस कर देना, ताकि मैं जो भी मैच कवर करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप सीधा वीडियो को देख लो। और साथ में मेरा टेलीग्राम चैनल है गाइस Sure Expert Support, जहां पे मैं हर मैच की बिल्कुल फ्री team देता हूं टॉस के बाद। तो अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है ना तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो। अभी लंका प्रीमियर लीग चल रही है, अभी तमिलनाडु प्रीमियर लीग चलेगी और बहुत सारी लीग्स आने वाली है, तो वो सब मैं अपने टेलीग्राम पे कवर करता हूँ। और उसकी आप team देखोगे ना तो आप खुद हैरान रह जाओगे, बैक टू बैक विनिंग हो रही है। तो पक्का से आप मेरे Telegram channel Sure Expert Support को ज्वाइन करना। और मेरे ज्वाइन करने का भाई एक ही तरीका है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में मैंने टॉप पे लिंक डाला हुआ है, उस पर क्लिक करके ही आप ज्वाइन कर सकते हो, और कोई रीजन नहीं। तो पक्का से ज्वाइन कर लेना, फ्री में ज्वाइन होता है Telegram channel Sure Expert Support, कोई भाई मिस करना, comment सेक्शन में टॉप पे पिन किया हुआ लिंक दिख जाएगा, वहां से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते। अब बात आती है जिम्बाब्वे और India की गाइस आज के मैच में क्या प्लेइंग इलेवन होने वाली। सबसे पहले मैं India team की बात करता हूं। देखिए गाइस, India team के कप्तान शुभमन गिल के साथ एक्सपेक्टेड है अभिषेक शर्मा ओपन करे, क्योंकि यशस्वी जायसवाल गाइस अभी खेलने के लिए अवेलेबल नहीं है, तो वो शायद नहीं खेलेंगे। उसके बाद नंबर तीन पे ऋतुराज गायकवाड़, चार पे रियान पराग। बट गाइस यहाँ पे एक चीज है, यशस्वी जायसवाल, शिवम दुबे उनके रिप्लेसमेंट पे team में शामिल किए गए हैं साई सुदर्शन को, जितेश शर्मा को। तो साई सुदर्शन बहुत ही अच्छा प्लेयर है, लेफ्ट हैंडेड बैटर है, वो मुझे लगता है इस वाले मैच में खेल सकता है। तो साई सुदर्शन का रिकॉर्ड भी मैं आपको दिखाऊंगा, अगर खेलता है तो डेफिनेटली बढ़िया पिक साबित हो सकता है। इसके अलावा विकेट कीपर में या तो जितेश शर्मा आएंगे या फिर ध्रुव जुरल, मुझे ध्रुव जुरल के chance ज्यादा लग रहे हैं। इसके बाद रिंकू सिंह, वॉशिंगटन सुंदर जो कि India के शानदार स्पिनर और बैट्समैन भी है, रवि बिश्नोई, खलील अहमद, आवेश खान, मुकेश कुमार। तो ये वाली team में बस ज्यादा चेंज आपको दिखेगा नहीं, बस एक ये साई सुदर्शन मुझे लग रहा है जो जुड़ सकते हैं team के साथ, क्योंकि काफी अच्छा खेले हैं आईपीएल में, आपने देखा होगा गुजरात टाइटंस की तरफ से लेफ्ट हैंडेड बैटर है। वहीं अगर जिम्बाब्वे की बात करूं तो भाई ऐसे ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको बहुत कम लोग पिक करके चल रहे हैं, बट भाई उनका रिकॉर्ड देखोगे ना तो आप बोलोगे कि यार क्या जबरदस्त प्लेयर है। इसमें ब्रायन बेनेट है, उसके साथ टी मरुमानी जो कि ओपन करेगा। इसके बाद महादेवरा आएंगे, सिकंदर रजा आएंगे, कैंपबल, क्लाइव मंदाने आएंगे, फरक अकरम, Richard Ngarava, Luke Jongwe, Masakadza, Blessing Muzarabani.
अब देखिए गाइस, आपको बता दूं ये वाली जो सीरीज है ना अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट सीरीज है, क्योंकि विराट कोहली, रोहित शर्मा जैसे प्लेयर्स नहीं है, रविंद्र जडेजा जैसे प्लेयर नहीं है, तो इस हार्दिक पांड्या भी नहीं खेल रहे, तो कौन से प्लेयर आज के मैच में इंपॉर्टेंट बनेंगे सारी चीजें आपको बताऊंगा। साथ में अगर आप आज के मैच में ग्रैंड लीग जीतने की सोच रहे हो ना, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत काम वर्क करेगा। बस पूरा वीडियो आप लास्ट तक देखोगे, आराम से विनिंग हो जाएगी। बट इस वीडियो पे गई लाइक्स का टारगेट है दस हजार लाइक्स का, तो ये दस हजार लाइक्स का टारगेट आपको कंप्लीट कराना है। पक्का से लाइक कर देना जिन्होंने अभी तक नहीं किया। अब बात आती है आज के मैच में जिम्बाब्वे और India के ऐसे कौन से बॉलर्स हैं जिनको ज्यादा ओवर्स मिलेंगे और डेथ में मतलब पंद्रह से बीस ओवर्स में भी बॉलिंग करा सकते हैं। अगर जिम्बाब्वे की तरफ से बात करूं तो सिकंदर रजा, ब्लेसिंग मुजरबानी और लूक जोंगवी, ये मुझे लग रहा है अपने कंप्लीट ओवर्स कर सकते हैं। और लूक जोंगवी का एक अच्छा बॉलर है, मैं अभी आप रिकॉर्ड दिखाऊंगा, आप खुद बोलोगे जबरदस्त बॉलर है। और रिमेनिंग ओवर करेंगे Brian Bennett, Faraz Akram, Wellington Masakadza, और जो डेथ के ओवर्स है ना पंद्रह से बीस वाले, वो एक्सपेक्टेड है कि ब्लेसिंग मुजरबानी और लूक जोंगवे करे, क्योंकि दोनों काफी अच्छे बॉलर है। India की तरफ से देखिए आवेश खान, खलील अहमद, रवि बिश्नोई, मुकेश कुमार, ये एक्सपेक्टेड है अपने कंप्लीट ओवर करें। रिमेनिंग ओवर जो बच जाएंगे वो वॉशिंगटन सुंदर को मिलेंगे। और अगर मैच इनसे नहीं संभलता है, अगर जिम्बाब्वे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अच्छा करता है, तो फिर chance है कि अभिषेक शर्मा या फिर रियान पराग से भी बॉलिंग कराई जाए, बट इसकी संभावना मुझे ना के बराबर लग रही है। और जो डेथ के ओवर्स है ना पंद्रह से बीस वाले, वो करेंगे मुकेश कुमार और आवेश खान, तो ये कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं। इसके बाद गाइस बात आती है कि जहां पे आज का मैच होगा हरारे स्पोर्ट्स क्लब हरारे में, यहाँ का पिच कैसा रहेगा, यहाँ पे किसको मदद मिलने वाली है। तो आपको बता दूं हरारे सरफेस जो रहने वाला है वो काफी अच्छा रहता है बॉलर्स और बैट्समैन दोनों के लिए, क्योंकि यहाँ का पिच है ना गाइस काफी ज्यादा हार्ड है, इस वजह से विकेट पर आपको काफी अच्छा बाउंस भी देखने को मिलने वाला है इस पिच पर। और साथ में बॉल है ना बैट पर काफी अच्छे से आती है, तो रन भी आपको काफी बनते हुए दिखेंगे। बट यहाँ पे सबसे बड़ा मैटर करेगा कि टॉस जीतकर India पहले खेल रहा है या बाद में खेल रहा है। अगर India पहले बैट करेगा तब तो वो 200 प्लस भी बना देगा। अगर India बाद में बैट करता है, जिम्बाब्वे पहले बैट करता है, तो फिर ज्यादा बड़ा स्कोर मुझे लगता नहीं है बनने वाला है। डिपेंड करेगा India कब खेल रहा है, क्योंकि मैच तो इजीली India जीत ही जाएगा। और वेन्यू स्टैट्स की अगर मैं बात करूं तो इस वाले मैदान पे भाई अभी तक 40 मैच हुए हैं, बैटिंग फर्स्ट ने 12, सेकंड ने 18 और एवरेज स्कोर आप देख सकते हैं 147 का है। तो मुझे लग रहा है India अगर पहले बैट करता है तो आराम से 180 प्लस का स्कोर ये बना सकता है, क्योंकि जिस तरीके की team है बहुत ही ज्यादा अटैकिंग team लग रही है।
अब यहाँ पर देखिए इस वाले वेन्यू पर अभी रिसेंटली जो तीन मैच खेले गए ना लास्ट, उनमें कैसा कैसा स्कोर बना है वो आपको बताता हूँ। सात दिसंबर 2023 को यह मैच हुआ था आयरलैंड और जिम्बाब्वे के बीच। आयरलैंड ने भाई पहले बैट किया, एक बनाए, जिम्बाब्वे ने 148 बना के मैच को विन किया था। और इस वाले मैच में 12 विकेट पेसर्स को मिले थे, पाँच विकेट स्पिनर्स को मिले थे। तो कहीं ना कहीं मैंने आपको बोला है कि यहाँ पे स्पिनर्स और फास्ट दोनों इफेक्टिव होते हैं। इसके बाद 10 दिसंबर 2023 को मैच हुआ जिम्बाब्वे आयरलैंड के बीच। जिम्बाब्वे ने गाइस 140 बनाए, आयरलैंड ने 141 बना के मैच को विन किया। इस वाले मैच में पेसर्स को छह, स्पिनर्स को चार विकेट मिले। और 9 दिसंबर को भी मैच हुआ था जिम्बाब्वे आयरलैंड के बीच। जिम्बाब्वे में ने गाइस एक सौ पैंसठ बनाए, आयरलैंड ने एक सौ छियासठ बना के मैच को विन किया। इस वाले मैच में भी पेसर्स को नौ, स्पिनर्स को दो। तो कहीं ना कहीं अगर इस वाले वेन्यू पर अगर दस विकेट गिर रहे हैं ना, तो भाई मान से छह विकेट तो मिलते हैं फास्ट बॉलर को, तीन से चार विकेट मिलते हैं स्पिनर्स को। ये चीज आपको नोटेट करके चलनी है। इसके अलावा गाइस देखिए India वर्सेस जिम्बाब्वे की जो टी ट्वेंटी सीरीज है गाइस, ये पूरी सीरीज मैं My11Circle ऐप पे खेलने वाला हूँ। और इस पे खेलने का मेरा सबसे बड़ा रीजन पता है क्या है, यहाँ पे जो मेगा ग्रैंड लीग लगी हुई है ना, अगर उसमें मेरी रैंक वन आ जाती है, अगर मैं को फर्स्ट प्राइज मिलता है तो भाई मैं एसयूवी कार विन कर सकता हूँ। ये आपके सामने फर्स्ट प्राइज एसयूवी कार है IND versus ZIM के मैच। तो My11Circle ऐप पे गाइस ये ऑफर बहुत ही अच्छे तरीके से चल रहा है। और सबसे बड़ी बात पता है क्या है, यहाँ पे फर्स्ट प्राइज एसयूवी कार आप केवल एक रुपए लगा के विन कर सकते हो। मतलब ऐसा नहीं है कि आपको पचास रुपए सौ रुपए लगाने पड़ेंगे, केवल एक रुपए लगा के आप विन कर सकते हो। तो My11Circle ऐप को आप पक्का से डाउनलोड कर लेना। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में मैंने टॉप पे लिंक डाला हुआ है, बस उस पर क्लिक करके आप डाउनलोड करोगे, ये ऐप डाउनलोड हो जाएगी। उसके एक घंटे के अंदर अंदर अगर आप यहाँ पे मेगा ग्रैंड लीग ज्वाइन करते हो ना, तो जो 49 की मेगा ग्रैंड लीग होती है ना, वो आपको एक रुपए में मिल जाएगी, केवल एक रुपए में। तो My11Circle ऐप को आप पक्का से डाउनलोड कर लेना। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment पे लिंक है और आपके पास एसयूवी कार जीतने का सपना पूरा हो सकता है, वो भी एक रुपए में। बस करना क्या है, डिस्क्रिप्शन और comment वाले लिंक से जाइए, ऐप को डाउनलोड करिए, एक घंटे के अंदर मेगा ज्वाइन करिए और आप वो भी आप पांच टीम के साथ लगा सकते हो। मतलब केवल आपके पांच रुपए खर्च होंगे, पांच रुपए में आप पांच टीम के साथ मेगा ज्वाइन करिए। अगर रैंक वन आ जाती है तो एसयूवी कार आपकी हुई। तो भाई इससे बढ़िया ऑफर नहीं मिलेगा, फायदा उठा लेना, सभी भाइयों से कह रहा हूं। अगर आपने पहले से डाउनलोड कर रखा है तो अपने फ्रेंड रिलेटिव उनके मोबाइल से जाके रजिस्टर करिए, पर ऑफर का फायदा सभी को उठाना है, सभी भाइयों को। साथ में पंद्रह सौ रुपए का बोनस मिल जाएगा अगर आप मेरे लिंक से जाके डाउनलोड करते हो ऐप को और डिपॉजिट करोगे, पंद्रह सौ रुपए का बोनस मिलेगा। और फर्स्ट डिपॉजिट के टाइम पर आपको यहाँ पे कोड डालना है, क्या डालना है, E X P E R T तेईस, एक्सपर्ट तेईस कोड अगर आप डालते हो तो फर्स्ट डिपॉजिट पर आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। मतलब दो सौ पे दो सौ चालीस, पाँच सौ पे छह सौ।
तो मेरे भाई जब भी यहाँ पे फर्स्ट डिपॉजिट करो ना My11Circle ऐप पे, तो ये एक्सपर्ट तेईस कोड जरूर डाल देना। और यहाँ पे विनिंग करना गाइस बहुत आसान है, कंपटीशन बहुत कम है, इंस्टेंट विड्रॉस आपको मिल जाएंगे, डेली ऑफर्स मिल जाएंगे और सबसे बड़ी बात है ट्रस्ट यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, तो आप आराम से ट्रस्ट कर सकते हैं। तो पक्का से जाके यहाँ पे मेगा ग्रैंड लीग तो खेलिए, अदर कॉन्टेस्ट भी आप खेल सकते हैं, शानदार ऐप है। तो पक्का से एक्सपर्ट तेईस कोड डाल के डिपॉजिट कर देना सभी मेरे भाई। But My11Circle ऐप पे थोड़ा सा गाइस वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर खेले, संभल के खेले। अब बात आती है गाइस एक नई टी ट्वेंटी सीरीज की कि जिम्बाब्वे और India की तरफ से अपन आज के मैच में कौन-कौन से प्लेयर्स को पिक करके चले। तो ध्यान से वीडियो देखना भाई, आप भाई पे भरोसा करोगे अच्छे विनिंग करके जाओगे। तो पक्का से लाइक कर देना भाई अगर नहीं किया तो। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में जिम्बाब्वे की तरफ से नाम आता है यहाँ पे क्लाइव का। इसका इस वेन्यू पे रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। इस मैदान पर इसने सात मैच खेले भाई, एक सौ पच्चीस रन बनाए इकतीस के एवरेज से, और लास्ट तीन मैचों में बनाए बारह ग्यारह जीरो। और मनुमानी जो कि ओपन करेगा, इसका रिकॉर्ड गाइस काफी खराब है इस मैदान पे। इस मैदान पे तेरह मैच में केवल एक सौ अड़तीस रन बनाए ग्यारह के एवरेज से, और लास्ट तीन मैचों में एक चौदह इकतीस। तो अगर इन दोनों में अगर आपको किसी को पिक करना है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप क्लाइव मंदाने के साथ जाए, कहीं ना कहीं एक बेटर पिक साबित हो सकता है। India की तरफ से देखिए दो नाम है, जितेश शर्मा है, ध्रुव जुरल है। दोनों को आपने, ये पंजाब किंग्स की तरफ से खेलते हैं आईपीएल में और ये राजस्थान रॉयल्स की तरफ से खेलते हैं। दोनों ही काफी अच्छे बैटर है, बट सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि दोनों की बैटिंग आएगी या नहीं आएगी। अगर India पहले बैट करती है तो मैं डेफिनेटली रखूंगा, सेकंड बैट करती है तो भी अपन रख सकते हैं, क्योंकि एक चीज दिमाग में लेके चलना, ये स्टंपिंग और कैचिंग के भी पॉइंट दे देंगे। मुझे लग रहा है ध्रुव जुरल खेलेंगे तो उसको मैं डेफिनेटली रखूंगा। यहां से अगर आपको पिक करना है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप क्लाइव के साथ जाए, डेफिनेटली आपको पॉइंट स्कोर करा के दे सकता है। इसके बाद जिम्बाब्वे की बैटिंग सेक्शन में आपको दो ही नाम दिखेंगे यहाँ पे, एक तो है यहाँ पे वेस्ली महादेवरा और कैंपेबल। ये नंबर तीन पे खेलेगा भाई, लास्ट तीन मैचों में बनाए चौदह नौ पच्चीस इक्कीस का एवरेज है इसका, साठ मैचों का एक्सपीरियंस है। और कैंपेबल भाई ये डेफिनेटली एक शानदार पिक है अपनी My11Circle ऐप की मेगा ग्रैंड लीग के लिए या अदर ऐप के लिए, डेफिनेटली बढ़िया कर सकता है। और आठ मैचों में दो सौ उन्नीस रन बनाए छत्तीस के एवरेज से। नंबर पांच का बैटर है, मिडिल ऑर्डर में आकर खेलेगा तो डेफिनेटली आप फोकस करके चलिए। स्मॉल लीग के लिए तो मैं आपको बोलूंगा दोनों को ही ना रखे, बट ग्रैंड लीग के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कैंपेबल पे आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो, क्योंकि देखिए जिम्बाब्वे वीक team है बट अपने होम ग्राउंड पे खेल दिया तो कहीं ना कहीं थोड़ा बेनिफिट तो मिलेगा ही मिलेगा, तो ये अच्छा कर सकती है, अच्छा फाइट कर सकती है। तो कैंपेबल पे थोड़ा सा आप रिस्क लेके जरूर चलिएगा।
इसके अलावा India की बैटिंग सेक्शन में देखिए बहुत सारे नाम है, जिसमें साई सुदर्शन भी जुड़ सकता है और अगर वो खेलता है तो भाई मैं तो team में डेफिनेटली रखूंगा, बहुत बढ़िया प्लेयर है। सबसे पहले शुभमन गिल ओपन करेगा। लास्ट तीन मैचों में भाई 104, 2, 16। ऋतुराज गायकवाड़ जो कि हो सकता है तो ओपन करे या नंबर तीन पे आए। टी ट्वेंटी में अड़तीस का एवरेज है। सीएसके की तरफ जो बैटिंग करी थी बहुत ही अच्छी करी थी आईपीएल में। रिंकू सिंह 89 का एवरेज है टी ट्वेंटी में। अगर India आज के मैच में पहले बैट करता है तो मैं डेफिनेटली रिंकू सिंह को रखूंगा, अगर नहीं करता है फर्स्ट बैट तो फिर शायद मैं ना रखूं। और रियान पराग जो कि अभी राजस्थान रॉयल्स की तरफ से काफी अच्छी बैटिंग करके आए हैं और उसकी वजह से इनको India वाली सीरीज में खेलने का मौका मिला है। बाकी लास्ट तीन मैचों में बनाए छह, छत्तीस, अड़तालीस। तो यहाँ पर गाइस देखिए काफी हद तक टॉस पर भी मैटर करेगा कि India पहले खेल रहा है या बाद में खेल रहा है। अगर India पहले खेले बाद में खेले, दो प्लेयर तो आप team में डेफिनेटली रख लेना, एक तो शुभमन गिल और ऋतुराज गायकवाड़, क्योंकि ऊपर के तीन चार बैटर तो आपको रखने पड़ेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं अच्छा करने वाले हैं, तो डेफिनेटली आप team में लेके चलिएगा। गाइस आज के मैच में आपको बता दूं जिम्बाब्वे के ना दो बॉलर ऐसे हैं जिनको बहुत कम लोगों ने पिक किया हुआ है, बट काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो आप कंप्लीट देखना। अभी भी लाइक नहीं किया है तो कर देना वीडियो को, और टेलीग्राम Sure Expert Support को पक्का ज्वाइन कर लेना, क्योंकि काफी अच्छी team गाइज मैं वहां खुद बना के दे रहा हूं। तो डिस्क्रिप्शन में comment पे लिंक है, बस क्लिक करके आप फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं, कोई चार्ज नहीं है। जिम्बाब्वे के ऑलराउंडर में देखिए सिकंदर रजा है जो कि स्पिनर है, और सिकंदर रजा का बस थोड़ा सा आपको बता दूं India के अगेंस्ट रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। पांच मैचों में केवल 73 रन बनाए, विकेट की बात करूं तो केवल एक ही विकेट मिला है, तो बॉलिंग से तो मुझे लगता नहीं है कुछ करेगा, बैटिंग से डेफिनेटली रन बना के दे सकता है क्योंकि अपने होम ग्राउंड पे खेल रहा है तो बेनिफिट मिलेगा। ब्रायन बेनेट ओपन करेगा भाई, इसका सिलेक्शन परसेंटेज आप देखोगे ना बहुत ही ज्यादा लो है, और सिलेक्शन परसेंटेज लो इस वजह से है क्योंकि इसका इस मैदान पे रिकॉर्ड खराब है। तीन मैचों में केवल 28 रन बनाए, विकेट की बात करोगे एक, बट अगर आप इसकी करंट फॉर्म देखोगे ना सत्तर रन, दो विकेट, दो विकेट, साथ में ओपन भी कर रहा है। तो ब्रायन बेनेट पे गाइस फोकस करके चलिएगा, काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, नजर बना के रखना। इसके अलावा फरज अकरम है, फास्ट बॉलर है भाई, लास्ट तीन मैचों में अभी तक कुछ खास किया नहीं है, और टी ट्वेंटी में सात मैचों में केवल इसको दो ही विकेट मिले, तो ये तो मेरे अकॉर्डिंग कुछ खास नहीं है। यहाँ पे अगर आपको पिक करना है तो दो प्लेयर आप जिम्बाब्वे के रख सकते हैं, एक तो सिकंदर रजा और एक ब्रायन बेनेट, दोनों डेफिनेटली बढ़िया चॉइस हो सकते हैं, जरूर आप अपनी team में लेके चलिएगा। इसके अलावा अगर मैं India के ऑलराउंडर्स की बात करूं तो दो नाम है, अभिषेक शर्मा, अगर आपको पता है ये टिक गया तो आईपीएल में आपने देखा होगा हेड के साथ कैसे खेलता है, बहुत ही अटैकिंग अंदाज में खेलेगा, या तो एक दो ओवर में आउट हो जाएगा, नहीं तो बड़ी इनिंग खेलने वाला है। और वॉशिंगटन सुंदर स्पिनर है, तीन विकेट अभी रिसेंटली लेके आया, इस प्लेयर को आप लेके आइएगा।
काफी अच्छा पिक रहेगा क्योंकि इस पिच पर स्पिनर्स को एक्स्ट्रा एडवांटेज मिल सकता है, तो कहीं ना कहीं सुंदर अच्छा करेगा। तो मेरे हिसाब से दोनों ऑलराउंडर मैं team में लेके आऊंगा, अभिषेक शर्मा, वॉशिंगटन सुंदर। डेफिनेटली सुंदर का सिलेक्शन परसेंटेज लो है, बट अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मैं हर प्लेयर पे आपको फोकस करके चलूंगा। ऐसे नहीं है केवल हाई सिलेक्शन वाले प्लेयर्स को लेने के लिए बोलूंगा, हर प्लेयर जो बेस्ट है उन्हीं को रखेंगे। तो सुंदर और अभिषेक दोनों को आप लेके चलिएगा। इसके बाद गाइस बात आती है जिम्बाब्वे के बॉलर्स की कि जिम्बाब्वे की तरफ से आज के मैच में कौन सा बॉलर बेस्ट होने वाला है। अब यहाँ पे कई बॉलर ऐसे हैं जिसको कम लोग पिक करके चल रहे हैं, जिसमें पहला नाम है लूक जोंगवी। ये फास्ट बॉलर है भाई, इसका रिकॉर्ड देखिए आप, इस मैदान पे सत्रह मैच खेले हैं, रन भी बना लेता है, बैटिंग आती है तो एक सौ अड़तालीस और सत्ताईस विकेट, मतलब सत्रह मैचों में सत्ताईस विकेट। और इनकी तो बैटिंग आनी तय है क्योंकि विकेट तो इनके पूरे गिरने वाले हैं। तो जोंगवी कहीं ना कहीं अच्छा है और लास्ट तीन मैचों में चार विकेट, तो लूक जोंगवी पे फोकस करिएगा। वेलिंगटन है जिसको लास्ट तीन मैचों में भाई एक विकेट मिला है, इस मैदान पे चौदह मैचों में ग्यारह विकेट है, स्पिनर है, ये उतना अच्छा पिक नहीं है, पर जोंगवी पे फोकस करिएगा। दूसरा ब्लेसिंग मुजरबानी, ये फास्ट बॉलर है, इस मैदान पे चौदह मैच पंद्रह विकेट और इसकी करंट फॉर्म भी आप देखिए बहुत अच्छी है, लास्ट तीन मैचों में अप्रोक्स छह विकेट है। तो ब्लेसिंग मुजरबानी भी डेफिनेटली बढ़िया है। और रिचर्ड एनगेवरा इस मैदान पे बारह मैच बारह विकेट, फास्ट बॉलर है, लास्ट दो मैचों में तीन विकेट। तो दो बॉलर कहीं ना कहीं मेरा वो जिम्बाब्वे के काफी अच्छे लग रहे हैं, एक तो ब्लेसिंग मुजरबानी और ल्यूक जोंगवी, और एक एन गेवरा पे आप ट्राई कर सकते हो। एज ए ग्रैंड लीग काफी अच्छा डिफरेंशियल पिक हो सकता है, क्योंकि अगर आपको ग्रैंड लीग विन करनी है ना तो थोड़ा उन प्लेयर्स को team में रखना पड़ेगा जिनका सिलेक्शन लो है, तो जरूर आप फोकस करके चलिएगा। और India की तरफ से तो देखिए, India अगर पहले बॉल करता है ना, अगर फर्स्ट बॉल पे आता है तो डेफिनेटली मैक्सिमम बॉलर्स आप पिक करोगे। रवि बिश्नोई को काफी अच्छा स्पिनर है, लास्ट तीन मैचों में तीन विकेट है। खलील अहमद लास्ट तीन मैचों में पांच विकेट, फास्ट बॉलर है। आवेश खान लास्ट तीन मैचों में आठ विकेट और मुकेश कुमार चौदह मैच बारह विकेट। इनको काफी क्वालिटी बॉलिंग डालनी पड़ेगी क्योंकि अब India की team पूरी रीबिल्डअप होगी एक तरीके से, तो जो अच्छा करेगा वो आगे बहुत अच्छा कर सकता है, जगह पक्की कर सकता है। तो कहीं ना कहीं इस मैच में सब अच्छा बैश करेंगे इस सीरीज में। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से आज के मैच के लिए चारों ही बॉलर बेस्ट है, बट मैंने अपनी फाइनल अभी team में किसको रखा है अभी आपको बताऊं, बिल्कुल आप वीडियो को लास्ट तक देख के चलिए। जिम्बाब्वे की तरफ से कौन-कौन से प्लेयर है जो आज के मैच में खेल सकते हैं, जो बेंच पे बैठे हुए हैं, किनका रिकॉर्ड भी अच्छा है। एक तो इनोसेंट काइया, काफी अच्छा रिकॉर्ड है, इस मैदान पे तीस का एवरेज है।
तो इनोसेंट पे आप फोकस करिएगा क्योंकि इसका नाम भी इनोसेंट है और वैसा ही ये खेलता है। तो इनोसेंट डेफिनेटली। मिल्टन शुम्बा है, डायन मायर्स है, ये तो कुछ खास लग नहीं रहा। इसके अलावा यहाँ पे टेंडिया चतारा है, ये काफी अच्छा फास्ट बॉलर है, और ब्रैंडन मयूटा है। तो मतलब इनके पास भी काफी अच्छी बॉलिंग लाइनअप है, कहीं ना कहीं अच्छा करके दे सकती है। India की तरफ से देखिए संजू सैमसन, यशस्वी जायसवाल, शिवम दुबे अभी वर्ल्ड कप जीत के आ रहे हैं, अभी थोड़ा रिलीफ मूड पे चल रहे हैं क्योंकि लेट हो गए India पहुंचने में। और India को बहुत बहुत बधाई भाई वर्ल्ड कप जीतने के लिए, दिल से बहुत ही अच्छा फील हो रहा है आज भी, और काफी टाइम से फील हो रहा है, चार पांच दिन से मस्त फील हो रहा है। साई सुदर्शन आज के मैच में डेफिनेटली दिख सकते हैं, फोकस करके चलिएगा। तुषार देशपांडे, हर्षित राणा, ये दो बैकअप के रूप में जुड़े हैं, तुषार हर्षित ये भी खेल सकते हैं। तो प्लेइंग इलेवन फाइनली क्या बनेगी वो तो टॉस के बाद ही पता कर पाएंगे। तो टेलीग्राम पे आप एक्टिव रहना, डिस्क्रिप्शन में और comment पे लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके। अब आज के मैच के लिए देखिए मैंने दो team बनाई है, दोनों टीमें आपको दिखा देता हूं। उससे पहले अगर आपने अभी तक My11Circle ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो इसी वीडियो के भाई डिस्क्रिप्शन में comment पे मैंने टॉप पे सबसे पहला लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके डाउनलोड कर लेना। भाई डाउनलोड तो कर ही लेना, पंद्रह सौ रुपए का फ्री बोनस मिल रहा है। और फर्स्ट डिपॉजिट करो ना तब कोड जरूर डालना एक्सपर्ट तेईस, E X P E R T तेईस। ये कोड डालने से क्या होगा, ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिल जाएगा जो आप सीधा यूटिलाइज कर सकते हो, फ्री कैश है ना कि बोनस। और मेगा ग्रैंड लीग पर फर्स्ट प्राइज एसयूवी कार आप जीत सकते हो, वो भी एक रुपए में। बस करना क्या है, डिस्क्रिप्शन और comment के लिंक से जाके उस मेगा ग्रैंड लीग को ज्वाइन करना है, डाउनलोड करने के एक घंटे के अंदर। क्या team बनाई है देखिए, अगर ध्रुव जुरल विकेट कीपर में होंगे तो इसको मैं लेने वाला हूं। बैटिंग सेक्शन में शुभमन गिल, ऋतुराज गायकवाड़ दोनों आने वाले हैं। ऑलराउंडर्स में Sikandar Raza, Brian Bennett, Brian Bennett पे मैंने बोला था काफी अच्छा ऑलराउंडर है, और यहाँ पे अभिषेक शर्मा जो कि काफी धाकड़ बैटर है। बॉलिंग सेक्शन में रवि बिश्नोई, आवेश खान, मुकेश कुमार, तीनों को मैंने रख लिया है यहाँ पे, आवेश खान, मुकेश कुमार, रवि बिश्नोई। और यहाँ पे रखा है रिचर्ड एनगेवरा और ब्लेसिंग मुजरबानी को। तो ये एक्सपेक्टेड team है, बट इस team में देखिए एक तो साई सुदर्शन एडेड हो सकता है पहला प्लेयर, दूसरा ऐड हो सकता है खलील अहमद और हर्षित राणा, इनमें से हो सकता है। तो चेंजेस पॉसिबल है, इसलिए आप टेलीग्राम पे जरूर एक्टिव रहना। दूसरी team में आपको दिखाऊं उससे पहले My11Circle ऐप के इस ऑफर का फायदा उठा लेना। एक रुपए में आप मेगा ग्रैंड लीग ज्वाइन कर सकते हैं। पांच team का ऑफर है, जो काम आपका दो सौ पचास में होगा वो काम पांच रुपए में हो जाएगा। बस डिस्क्रिप्शन और comment के लिंक से जाके डाउनलोड करना। दूसरी team देखिए थोड़ी सी अलग बनाई है, इसमें मैंने जितेश शर्मा को रखा है, अगर मान लो ये खेलते हैं तो। ऋतुराज गायकवाड़, शुभमन गिल और साई सुदर्शन काफी अच्छा प्लेयर है गाइस, ये काफी टैलेंटेड है। साई सुदर्शन पे फोकस करिएगा अगर खेलता है तो।
सिकंदर रजा, अभिषेक शर्मा और वॉशिंगटन सुंदर। वॉशिंगटन सुंदर मैंने आपको बताया था क्वालिटी स्पिनर है, अच्छे खासे विकेट ले सकता है आपको वॉशिंगटन सुंदर, रवि बिश्नोई, आवेश खान, खलील अहमद और ल्यूक जोंगवी। तो ये team भी आप यूज कर सकते हैं। इसमें कौन कौन प्लेयर एडेड हुआ है? ल्यूक जोंगवी, खलील अहमद, वॉशिंगटन सुंदर और साई सुदर्शन। बाकी फाइनल team मैं आपको अपने टेलीग्राम पे दे ही दूंगा, वहां पे तो बहुत सारे यूजर्स को फ्री में team मिल रही है भाई। लंका लीग कोई सी भी लीग हो, हर लीग की वो आप भी ले लेना, फ्री में देता हूँ, बढ़िया team, पक्का से ज्वाइन कर लेना। तो IND versus ZIM first T twenty match detail preview guys यहीं खत्म होता है। और आज के मैच का फ्री गिव अवे का प्रश्न है, कौन सा बैट्समैन आज के मैच में सबसे ज्यादा रन बना सकता है? आंसर आप comment सेक्शन में जाके दे देना। आंसर देते समय आपको लिखना है IND versus ZIM, जो भी आंसर है जाके दे देना। तो गाइज मेरा वीडियो फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पज से था। जाते जाते वीडियो लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना और ऐसे ही प्यार देते रहना। ठीक है भाइयों, आदाब, सत श्री अकाल और नमस्कार। बाकी देखिए कुछ भी चेंज होगा, कुछ भी अपडेट आएगा, वो सब मैं आपको अपने टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, तो वहां पे आप एक्टिव रहना, वहां पे आपको अपडेट मिल जाएगा टॉस के बाद। ठीक है भाइयों, नमस्कार।